अश्लम अलेकुम, आजका अमारा टॉपिक है सलुलर रिस्पारेशन, जो कि हमने इसका इंट्रोडक्शन पढ़ा था, अब इसको फर्दर डिटील से पढ़ते हैं, सलुलर रिस्पारेशन जो है वो सब डिवैडेड है four class में, four class में फर्दर ये डिवाइड है, one है glycolysis, दूसरा है pyruvic acid oxidation, तीसरा है crave cycle, fourth है respiratory chain या हम बोल सकते हैं electron transport chain, अब जो यानि इसकी locations होती है वो बहुत important है, कि कहां कहां पर ये steps होते हैं, पहला जो हमारे पास glycolysis है, वो cytosol में होता है और उसमें absence of oxygen होती है, यानि oxygen की presence ना हो, दूसरा हमारे पास pyruvic acid है, crave cycle है, electron transport chain है, ये तीनों हमारे पास mitochondria में होते हैं, और वहां पर oxygen का ओना जो है वो लाजमी होता है, यानि oxygen वो आप पर present होता है, साइटोसोल अगर आपको समझ नहीं आ रहा तो आप cell, जो साइटोपलाजम हम बोलते हैं, साइटोसोल और साइटोपलाजम एक चीज़ है, अब हमारे पास हम स्टार्ट ले रहे हैं, glycolysis, glycolysis का मतलब है, तो glycolysis जब हमारे पास पहले आता है, यह जो है दो वर्ट का combination है, यानि glyco का मतलब होता है glucose, glysis का मतलब होता है breakdown, यानि breakdown of glucose molecule into pyruvic acid is called glycolysis, यानि glycolysis में हमारे पास breakdown होती है glucose की, simple, अब इसमें glycolysis में absence of oxygen होती है, पहले भी हमने पढ़ा था कि oxygen इसमें present नहीं होता, और यह हमारे पास साइटोपलाजम में होता है, यह हमारे पास हम बोल सकते हैं, साइटोसोल में होता है, अब जो glycolysis होता है, यह फर्दर हमारे पास उसमें two phases आते हैं, एक हमारे पास preparatory phase आता है, दुसरा oxidative phase आता है, अब हमारे पास जब स्टार्ट हम लेते हैं, जब glucose ले लेते हैं, उसकी breakdown होती है, और energy जो है, उसमें energy जो है, वो expand होती है, तो उसको हम preparatory phase केते हैं, जिसे के, अब सबसे पहला step हम ले रहे हैं, एक glucose molecule हमने लिया है, ठीक है, यहाँ पर हमने ATP इंटर किया, जब हमने ATP इंटर किया, तो ATP का phosphate जो है, वो glucose के साथ लग गया, और ADP जो है, वो बाहर आ गया, यानी phosphate ग्रुप जो है, वो यहाँ से चला गया, glucose के साथ लग गया, अ याम ची कारबन तो हमें बता है कि glucose का इंटर किल 6 कारबन का है और इसके साथ phosphate लगा है, तो हम यह बोल सकते है, glucose 6 phosphate अमारे पास बन गया, अब second step इसका है, second step जब हमारे पास आता है, उसमें यह होता है, जो glucose 6 phosphate वहाँ पे अमारे पास बन गया, यह convert और जाएगा, 6 phosphate में चेंज हो जाएगा, फ्रेक्टोस जो है, उसका formula भी C6H12O6 है, बट डिफरेंस यह है कि glucose और फ्रेक्टोस का जो structure है, वो डिफरेंट है, ठीक है, तो molecular formula इन दोनों का सेम है, जिसको हम बोल सकते है कि glucose और फ्रेक्टोस एक दुसरे के isomers है, ठीक है, सिर्फ इसका structure जो जो है, वो चेंज है, बट इसका जो formula है, molecular formula वो सेम है, अब फ्रेक्टोस को क्यों, मतलब फ्रेक्टोस 6 phosphate क्यों बना, क्योंकि glucose जो है, वो फ्रेक्टोस को अपने साथ नहीं रख सकता, इसने अपनी structure को चेंज करके फ्रेक्टोस खुद को बना लिया, और वहां पे फ्रेक् प्रेक्टोस नहीं कर सकता था, तो फ्रेक्टोस बन गया, फ्रेक्टोस जो है, फ्रेक्टोस जो है, फ्रेक्टोस जो है, फ्रेक्टोस जो होता है, जो फ्रेक्टोस 6 phosphate होते है, अब यहां पे पिर से हमने ATP जो है, वो डाल दी, और हमारे पास ADP जो है, वो रिलीज हो गया, वो अंदर जाके यानि उसकी वो ग्रूप के साथ लग गया यानि फरेक्टोस six फॉसपेट जब हमने लिया था यह अब फरेक्टोस one six बाइ फॉसपेट बन जाएगा जो दो फॉसपेट थे पहला वाला फॉसपेट यहां पे लग गया था अब जब हमने इंटर की ATP उसका फॉस्पेट यहां पे लग गया अब हम बोल सकते हैं फ्रेक्टोस 1,6 बाई फॉस्पेट यानि एक और 6 पे लगे हैं दो फॉस्पेट अब स्टेफ 4 में क्या आता है 1,6 बाई फॉस्पेट को लेते हैं उसमें इंजाइम डालते हैं तो जब इंजाइम हमने डाल दिये तो वो दो फ्रेग्मेंट में हमारे पास स्प्लिट हो जाएगा फ्रेक्टोस फ्रेक्टोस जब दो फ्रेग्मेंट में स्प्लिट हो जाएगा तो वो दो प्रेगमेंट जो है वो अमारे पास तृ कार्बन वाले होंगे वो भी तृ कार्बन वाले होंगे एक पास्वो गलाइसर एलड़ाइड हम बोल सकते हैं या हम इसको गलाइसर एलडेहाइड तृ फॉसपैट बोल सकते हैं दूसरा हमारे पास डाय, हाइड्रो, आकसी, ऐसिटोन, फॉस्पेट है. अब यह दोनों भी एक दूसरे के आईसोमर है ठीके? जैसे के ग्लुकोजर, फ्रेक्टोस, आईसोमर थे, यह दोनों भी एक दूसरे के आईसोमर है बड़ ये जो है ये कीटोन से थालुक रख रहा है ये लडिए हाइट से अब यहां पे जो प्रिफरेट्री पेस्ता वो अमारे पास यहां पे कंप्लीट हो गया यह complete हो गया अब दूसरा हमारे पास phase start होता है यह देखिए 3-3 carbon में split हो गया one phosphate A के साथ चला गया दूसरा phosphate दूसरे के साथ चला गया अब जब oxidative phase है वो हमारे पास start हो जाएगा step 5 में oxidation का मतलब था कि the removal of hydrogen, the removal of electron but the addition of oxygen is called oxidation जो के oxidative phase पाम पड़ रहे है अब glycolysis क्या करता है PGAL को आगे तोड़ने के लिए continue रखता है डाय हैडरो ऑक्सी एसिटोन phosphate जो है वो आगे नहीं जाता जब यह आगे जाएगा फर्दर breakdown के लिए glycolysis में यह select हो जाता है तब यह मजबूर हो जाता है यह भी खुद को convert कर देता है PGAL में क्योंके दोनों isomers है दोनों का molecular formula सेम है बट structure different है यह भी अपने structure को rearrange कर के PGAL बना लेंगा तो हमारे पास अब दो PGAL molecule हमारे पास होंगे अब जब step 5 की बात आती है अब PGAL जो है अपने आप से दो electron और दो hydrogen को remove कर देगा जो क्याम के रहे है न oxidation हो रहा है जब यह दो remove कर देगा इस दोरान अम NADH जो है वो insert करेंगे जो दो NADH इंसर्ट करेंगे जो के वो उसको यह यह जो है विए यह उक्सिडेशन हो रहा था यहां पे reduction हो जाएगा या यानि addition of hydrogen यहां पे हो जाएगा यहां से remove होगा तो oxidation होगा यहां पे addition होगा तो reduction होगा तो यह reduce हो जाएगा यह oxidize हो जाएगा इस ने इसको reduce कर दिया अब यह NADH बन गया हमारे पास जो PGAL के पास remaining phosphate था वो चेंज हो जाएगा ग्लाइसरेट 3 फॉसपेट में वो जब दूसरे फॉसपेट को यानि रिमेनिंग फॉसपेट भी जाके उसके साथ लग जाएगा पहले तो हमारे पास PGAL था उसके साथ एक फॉसपेट था ठीक है जैसे यह वाला मॉलेकुल यह PGAL यह भी इसमें कनवर्ट हो गया तो टू PGAL हो गए वन फॉसपेट इसके साथ है वन फॉसपेट इसके साथ है अब यह टू मॉलेकुल बन गए अब यह जो रिमेनिंग फॉसपेट था वो भी आके यहां पे लग गया अब हम इसको बोल सकते है एक तो एक पे फॉसपेट ग्रूप है दूसरा त्री पे तो वन प्रे दूसर्वर्फ वन फॉसपेट ग्लायसिर्ट हो यह बोल सकते है तो एक तो एमारे पास टैसक्स में 13 पर यहां पर करते हैं एड्यपी विद ऑडिप जब डालते हैं तो वह उमारे पास फॉसपेट को रिमूव परकि एटी पी बना लेगा यहां पर आमारे पास एट को इसने दे त्री फोस्फो ग्लैसरेट जो है वो रह गया चीखँए अब त्री फोस्फो ग्लैसरेट स्टेप सेवन में फिर हम ने एडीप जो है वो इंजर्ट की ये इसने अपना वाला जो फॉस्पेट रहता था वह भी अटिपी को दे दिया अब यह अमारे पास ATP बन गया और यह अमारे पास टूप फॉस्फो ग्लैसरेट बन गया अब वाटर मॉलकिल की रिमूल भी होगी इसी दोरान पिर क्या होगा यह टूप फॉस्फो ग्लैसरेट जो है वो चेंज हो जाएगा फॉस्फो फिनोल फायरोवेट में जो के हाई एनरजी तूप फॉस्फो ग्लैसरेट हम पढ़ रहे हैं वो सिर्फ खुद को रिया रेंज करके फॉस्फो फिनोल फायरोवेट बना लेगा फॉस्फो फायरोवेट के पास जो हाई एनरजी फॉस्पेट होगा वो भी यह डुनेट कर देगा इस दोरान हम पिर तूएड़ी पी एसिड जो है वो हमारे पास बन जाएगा पायरिविक एसिड हमारे पास एक नहीं दो होंगे क्योंके एक पी जी एल का हमने ये प्रोसेस पड़ा दूसरी दपा पिर ये प्रोसेस होगा क्योंके जो डायर दूसरा मॉलेकिल ता हमने कहा कि ये पी जी एल में कनवर्ट हो जा का दूसरा वाला भी यह प्रोसेस करके यानि टू पायरिविक एसेड आमारे पास मिल जाएंगे जिसका फॉर्मूला है पास में हमारे पास इप स्टेफ सिक्स में हमारे पास यहां पर नगयी यह आमारे पास टोटल एटिपी हो गए जो डारेक्ट बने है फोर बन गए फोर एटीपी जो है वो डारेक्ली बन गए अब जो पहले पहले हमने कंज्यूम कराई थी दो एटीपी पहले हमने एटीपी डाली थी ना वो पासपेड चला गया तो एडीपी हमारे पास रिलीज हो गये थे तो जब टू एटीपी हमने कंज्यूम की एक और consume हमारे पास वी है 2 अब जब 4 में से minus 2 जो consume वी है उसको निकाल लेते हैं तो हमारे पास 2 ATP बच जाती है जिसको हम बोल सकते हैं कि net gain हमारे पास glycolysis में 2 ATP है यानि हमारे पास glycolysis में 2 ATP बन गई है और 2 NADH वो बन गए है 1 NADH वो हमारे पास 3 ATP के equal होते है अगर हम 2 NADH की बात करते हैं तो वो 6 ATP के equal है बट इसको एक साइट पे रखते हैं हमारे पास हम कहते हैं कि glycolysis में हमारे पास जो ATP बन गई है वो हमारे पास 2 ATP हमारे पास net gain वहां से हुआ है तो यह था हमारे पास glycolysis next video में इसके बाकी जो topics है उसको continue रखते है ATP counter तक के हमारे पास total कितनी ATP लास्ट तक कितनी बनती है और कितनी consume होती है तो इस chapter का मतलब ही यह है कि bio energetics life में हमारे पास energy कैसे बनती है कैसे consume होती है और total क्या amount होता है तो यह सब पढ़ते है जब तक कि हमारे यह chapter complete ना हो जाए तो तब तक के लिए देखते हैं मेरे channel सदाका कर अगर आप लोगों को मेरी वीडियोज पसंद आयो तो करिंड़ी लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए मेरा channel ताके जितनी बी नीव अपलोड वीडियोज है मेरी वो भी आप तक पहुंच जाए तेंक यू सो मच और अलाहाफिज